नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला और मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। जो आपका प्यार लगातार बना हुआ है, उसी से उत्साहित होकर मैं आपको नए नए वीडियो डालते जा रहा हूँ और नए योगों के बारे में सिखाता जा रहा हूँ। और मैं बार बार कहता हूँ कि योगों को आप एकदम रट लीजिए, क्योंकि एक योग आपकी पूरी ज़िंदगी बदल देगा, वहाँ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज हम पढ़ेंगे, टाइम नहीं ख़राब करूँगा मैं, शत्रु मूलक योग। ये शत्रु मूलक योग क्या है पहले तो ये देखते हैं, फिर मैं आपको कुंडली में समझा दूंगा। शत्रु मूलक का मतलब है कि आप शत्रु से भी धन कमाएंगे, शत्रु से भी धन कमाएंगे। मैंने कहा ना कि अगर एक एक ग्रह को एक्सप्लेन करेंगे तो नहीं समझ पाएंगे। शत्रुओं से फायदा कमाएंगे, ये होता है शत्रु मूलक योग। तो शत्रुओं से कंडीशन क्या है उसकी, शत्रु मूलक योग की? सेकंड भाव का स्वामी, ये लग्न होता है, ये सेकंड भाव है। ये तो मैंने एक कुंडली बना रखी है, आपके में यहाँ पर सेकंड भाव में कुछ भी हो सकता है, कोई भी राशि हो सकती है। मेरे में मिथुन है। अगर सेकंड भाव, दूसरे भाव का स्वामी बली हो जाए, यानी सेकंड भाव का स्वामी बली हो जाए, ये एग्जाम्पल कुंडली है और आपके में यहां पर कुछ भी हो सकता है। आप अपने में देखिएगा कि सेकंड भाव में कौन सा राशि है, उसका स्वामी कौन है। सेकंड भाव का स्वामी अगर बली हो जाए, यानी स्वराशि में हो जाए, अपनी राशि में हो जाए, उच्च का हो जाए, नवांश में उच्च का हो जाए, पहली कंडीशन। लग्नेश बली हो, लग्नेश भी बली हो, लग्न का स्वामी बली होना चाहिए। तो द्वितीयेश का संबंध अगर षष्ठेश से हो जाए, छठे भाव से या छठे भाव के स्वामी से, तो ये योग बन गया आपका। लेकिन द्वितीयेश का और लग्नेश का बली होना जरूरी है। द्वितीयेश और लग्नेश का बली होना जरूरी है। अगर बली नहीं है तो योग नहीं बनेगा ये। अब देखिए, द्वितीयेश का यहां स्वामी यहां पर बुध है, तो हमने बुध को यहां बैठा दिया।
अब द्वितीय बली हो गया। द्वितीय का संबंध षष्ठेश भाव से या उसकी जो स्वामी है उससे होना चाहिए। तो इसका स्वामी हमने शुक्र कर दिया, छठे भाव का स्वामी शुक्र हो गया। अब देखिए लग्नेश बली हो गया, त्रिकोण में बैठ गया, पांचवें भाव में बैठ गया, क्योंकि पांचवा और नौवां भाव बहुत बली होते हैं, यहां बैठ गया। और षष्ठेश का संबंध, छठे भाव का संबंध किससे हो गया? द्वितीय से हो गया। तो द्वितीयेश और छठे भाव का संबंध होना चाहिए, लेकिन कंडीशन फिर मैं बार बार कह रहा हूं, द्वितीयेश का बली होना जरूरी है और लग्नेश भी पावरफुल होना चाहिए, यानी लग्नेश नीच का ना हो, भाव संधि में ना हो, पाप ग्रहों के बीच में ना फंसा हो, छः आठ बारह में ना बैठा हो। ये लग्नेश, लग्नेश के लिए भी कंडीशनें हैं। तो जहां द्वितीयेश बली हो जाएगा, द्वितीयेश देखिए अपने मूल त्रिकोण में उच्च का हो गया है, बुध उच्च का हो गया है। अब इसको एक्सप्लेन करने जाएंगे तो हम ये करेंगे कि द्वितीयेश बैठा हुआ है पंचम भाव में, तो वो आपकी वाणी अच्छी हो गई। ये तो एक्सप्लेनेशन अलग हो गया, वो तो है ही, पहले से ही है, सबको पता है कि सेकंड भाव वाणी का होता है, परिवार का होता है, धन का होता है। अब इसको एक्सप्लेन करने लग जाएंगे तो मुश्किल हो जाएगा। तो पहला जो मोटा मोटा है उसको देखिए, फिर उसको एक्सप्लेन करिए। आपके पास कुंडली आ सकती हैं। सेकंड भाव बली होना चाहिए, लग्नेश बली होना चाहिए, तो शत्रु मूलक योग कहलाता है। योगों को आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, किताबों में जो इसका नाम है शत्रु मूलक योग, यानी शत्रुओं से धन कमाना, शत्रुओं से भी धन आएगा आपका। तो इससे संबंधित आपकी कुछ भी जानकारी हो आप पूछ सकते हैं। अगर द्वितीयेश बली नहीं है तो योग नहीं बनेगा, लग्नेश बली नहीं है तो योग नहीं बनेगा। तो आपकी किसी कुंडली में योग बन रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ मुझको विदा दीजिए। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। और भी कुछ आपकी जानकारी है, कुछ चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। नमस्कार।